हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको संकटा माता की पूजा का वीडियो दिखाएंगे, पूरा दिखाएंगे किस तरह से संकटा माता की पूजा की जाती है। आप सभी लोग वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक करना दोस्तों। तो आप सभी लोग देख सकते हैं कि छोटे छोटे लड्डू बनाए गए हैं जो कि माता जी को चढ़ाए जाएंगे। और ये लकड़ी का जो पाटा बना हुआ है इस पर माता जी की फोटो बनाई गई है, प्रतिमा बनाई गई है देसी घी से। ये सारा प्रसाद है, फूल हैं, ये सारी पूजा की सामग्री है, पान है, ये सारी चीज़ें लगती हैं पूजा में। तो आपने देखा पार्टी पे संकटा माता की प्रतिमा बनाई गई है। तो आप लोग देख सकते हैं कि सात प्रतिमाएं बनाई गई हैं और चारों तरफ सिंदूर लगाया जाएगा पार्टी पर। ये हमारे पड़ोस में पूजा हो, हो रही है तो हम पूजा में आए हैं। तो हम आप सभी को वीडियो दिखा रहे हैं कि किस तरह से संकटा माता की पूजा की तैयारी की जाती है। इसमें दो कन्याएं होती हैं और चौदह सुहागन महिलाएं होती हैं। तो इस तरह से ये पूजा की जाती है। माता जी का चिराग जला दिया गया है, अब पूजा स्टार्ट होगी। चिराग जलाने के बाद ही ये पूजा स्टार्ट की जाती है दोस्तों। तो देखिए दीपक जल गया है और उसके बाद अब सिंदूर से टीका लगाया जाएगा। पूरी जो चौकी बनी हुई है इस पर टीका लगाया जाएगा सिंदूर से। एक एक करके सारे लड्डू माता जी को चढ़ाए जाएंगे। इस तरह से छोटे लड्डू माता जी को चढ़ाए जाते हैं और जो बड़े लड्डू हैं वो सारे लड्डू सुहागनों के आंचल में दिया जाता है, कोछा दिया जाता है। तो जो पूजा स्टार्ट करता है उसके कोच में पहले ही लड्डू दे दिया जाता है। आंचल में कोछा लेने के बाद ही पूजा स्टार्ट करनी चाहिए। तो जो घर की मेन महिला होती हैं सबसे पहले वही पूजा स्टार्ट करती हैं। तो सास बहू दोनों लोग पूजा कर रही हैं। तो अभी सास की पूजा हो रही है और बहू की भी पूजा हो रही है। दोनों लोग लड्डू चढ़ा रही हैं और उसके बाद सास सिंदूर चढ़ाएंगी। आप सभी लोग देखते रहिए। अगर आप हमारी इस वीडियो को सही से देख लेंगे तो आप संकटा माता की पूजा विधि को कभी नहीं भूलेंगे दोस्तों। हम बहुत ही सरल विधि बताएंगे आपको। आप सभी लोग बस हमारी वीडियो को पूरा देखते जाइए। तो एक एक करके पाटे पे पूरा सिंदूर लगा दिया जाएगा। देखो, देख सकते हैं आप लोग किस तरह से सिंदूर लगाया जा रहा है। इसी तरह से आपको सिंदूर लगाना है। जो माता जी की प्रतिमा बनी है उस प्रतिमा में सिंदूर लगाना है और पाटी के चारों तरफ सिंदूर से टीप दिया जाएगा। एक एक करके सब जगह पर टीका लगाना है। इसी तरह से आपको भी लगाना है। जब भी आप संकटा माता की पूजा रखवाएं तो इसी विधान से आप पूजा करें, क्योंकि संकटा माता की पूजा इसी विधान से होती है। चावल के लड्डू बनाए जाते हैं, इसमें पंचमेवा मिलाया जाता है, खोया, दूध, चीनी, ये सारी चीज़ें पड़ती हैं। चावल का आटा आप अपने घर पे भी पीस सकती हैं और चाहें तो चक्की से भी पिसवा सकती हैं। घर पे अगर आप आटा पीसेंगी तो काफ़ी अच्छा रहता है। इसके लड्डू जो बनते हैं थोड़ा मोटे आटे के ही बनते हैं, बहुत पतला आटा आप नहीं पिसवाएं, थोड़ा मोटा आटा ही पिसवाएं। और वैसे भी मैंने वीडियो बनाया है प्रसाद कैसे बनाते हैं संकटा माता का, तो उसका वीडियो मैं आपको आई बटन में या डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप लोग देख सकते हैं। तो इसी तरह से ये देखो गौरी माता रखी गई हैं, गौरी माता में भी सिंदूर चढ़ाया जाएगा। डिमकी रखी गई है, डिमकी में भी सिंदूर लगाया जाएगा।
और ये प्रसाद रखा हुआ है, दो लोग अभी नहीं आई हैं, दो लोग अभी आनी बाकी हैं तो उनका प्रसाद साइड में रख दिया गया है। जब वो आएँगी तो उनको भी प्रसाद दे दिया जाएगा। सुहाग का सारा सामान मंगाया जाता है, सुहाग का सामान भी चढ़ाया जाता है माता जी को। तो सास की पूजा हो गई है, अभी सुहाग का सामान इन्होंने नहीं चढ़ाया है तो ये सुहाग का सामान भी चढ़ा देंगी। और जो बहू हैं उनकी भी पूजा अभी स्टार्ट होगी, क्योंकि सास बहू दोनों लोगों ने ही पूजा रखवाई है तो दोनों लोग साथ में पूजा करेंगी। सुहाग का सामान भी इन्होंने चढ़ा दिया है और बहू सिंदूर लगाएँगी उसी तरह से, जिस तरह से सास ने लगाया था उसी तरह से ये भी लगाएँगी। पान भी माता जी को चढ़ा दिया जाएगा, धूप बत्ती जला दी जाएगी और जैसे नॉर्मल पूजा आप लोग घर पर करते हैं उसी तरह से लड्डू चढ़ाने के बाद वैसे ही पूजा होती है। जैसे आप लोग रोज की पूजा करते हैं घर में भगवान के मंदिर में, उसी तरह से ये पूजा होगी और कहानी कही जाएगी दोस्तों। जब ये पूजा पूरी हो जाती है तब कहानी कही जाती है। कहानी का वीडियो मैंने बनाया है, दो तीन वीडियो मैंने बता बनाई है। वीडियो वो हम आपको आई बटन में दे देंगे, आप लोग कथा भी सुन सकते हैं। अगर आपको कथा नहीं आती है तो आप वो वीडियो सुन लेना। आरती का वीडियो भी हमने यहाँ पे नहीं दिया है, आरती भी की जाती है आखिरी में, तो आरती का वीडियो भी मैंने आप लोगों को नहीं दिया है। आरती का वीडियो भी मैंने बनाया है, वो वीडियो भी आपको आई बटन में मिल जाएँगी, आप सारी देख सकते हैं। जो भी वीडियो आपके पास नहीं है तो इस तरह से देख सकते हैं आप लोग कि सास बहू की पूजा हो चुकी है और जो और महिलाएं आई हुई हैं वो बाद में पूजा करेंगी। सभी लोग उसी तरह से पूजा करेंगी। गौरी माता को सुहाग सिंदूर चढ़ाएंगी, सुहाग का सारा सामान चढ़ाएंगी और फूल चढ़ाएंगी। एक एक करके सभी लोग इसी क्रम से पूजा करेंगी। तो पूजा जो महिलाएं आई हैं वो करना शुरू कर चुकी हैं और सभी लोग ऐसे ही पूजा करेंगी। ये पूजा बहुत अच्छी होती है फ्रेंड्स। जो लोग होते हैं परेशानी में होते हैं, किसी पे कोई संकट आता है तो अगर वो संकटा माता की पूजा मान देते हैं सच्चे मन से तो संकटा माता उनकी सभी मनोकामनाएं पूरी कर देती हैं। और जब मन्नत पूरी होती है उसके बाद ये पूजा करवाई जाती है। तो आप लोग देख सकते हैं कि आरती हो चुकी है। आरती का वीडियो मैंने शूट नहीं किया है। आरती ख़त्म होने के बाद सभी लोग प्रसाद लेंगे, प्रसाद खाएंगे, पहले मुँह जूठा करेंगे। मुँह जूठा करने के बाद सभी लोग दोबारा से अपनी मांग में सिंदूर लेती हैं। सिंदूर लेने के बाद ये पूजा समाप्त हो जाती है। तो इसी तरह से आप भी संकटा माता की पूजा कर सकती हैं। ये विधि आपके लिए बहुत ही सरल है और बहुत ही सही विधि है। इसी विधि से पूजा की जाती है। इसमें दो कुंवारी कन्याएं भी लगती हैं, सात सुहागन महिलाएं, दो कन्याएं होती हैं। तो कुल इसमें सोलह महिलाएं होती हैं। कन्याओं को मिला करके सोलह लोग में ये पूजा की जाती है। दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो कमेंट जरूर करना।